तो दुनिया में जितनी भी मानसिक समस्याएं हैं उनमें से सबसे ज़्यादा होने वाली समस्या जो है वो depression की समस्या है। तो आज के वीडियो में हम जो depression के बारे में उपचार बताएंगे, लेकिन उपचार से पहले उसके depression के कारणों को समझ लेते हैं तो उपचार भी उतने बेहतर तरीके से कर पाएंगे और मरीज को ठीक कर पाएंगे। तो अगर हम बायोलॉजिकल कारणों की बात करें तो depression के कारण जो होते हैं बायोलॉजिकल, मानव मस्तिष्क में कुछ केमिकल्स होते हैं, कुछ हार्मोन्स होते हैं, कुछ रसायन्स होते हैं या न्यूरोट्रांसमीटर भी कह सकते हैं, वो जब असंतुलित हो जाते हैं, वो इनबैलेंस हो जाते हैं तो मानसिक बीमारियां आती हैं। चाहे depression हुआ, चाहे बाइपोलर डिसऑर्डर डिसऑर्डर हुआ, चाहे मेनिया हुआ, चाहे स्किज़ोफ्रेनिया हुआ, कोई भी मान लो तो इस कारण से आते हैं। और हम आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद में मानसिक त्रिदोष हुआ करते हैं, उसमें सतदोष, सतरज दोष और तमरज दोष, ये दोष होते हैं। तो इन दोषों के कारण मानसिक रोग हुआ करते हैं और इन दोषों के हिसाब से ही आयुर्वेद में जो औषधियाँ हैं उन दोषों के आधार पर ही दी जाती हैं। कोई एक औषधि नहीं है जिससे मानसिक रोग ठीक किया जा सके। आयुर्वेद में वच है, असगंध है, असगंध मानी अश्वगंधा, जटामासी है, आंवला है, इस तरीके की शंखपुष्पी है, ब्राह्मी है, इस तरीके की और भी कई औषधियाँ हैं जिनका प्रयोग किया जाता है। तो इसके अलावा हम जो मतलब सोशलॉजिकल जो कारण होते हैं उनको समझेंगे अब। तो सोशलॉजिकल जो कारण होते हैं वो ये होते हैं, कोई व्यक्ति अगर उसके मन के खिलाफ, इच्छा के खिलाफ या कोई काम होता है समाज में, जैसे किसी को प्यार में धोखा, परीक्षा में असफलता या व्यापार में घाटा, या अगर कोई महिला है तो रात दिन अकारण ही उसको सास ससुर या उसके परिवार में किसी तरीके से हमेशा हमेशा प्रताड़ित करते रहना, ये भी एक जो है depression का कारण है। और जब इंसान डिप्रेस्ड होता है तो उसके अंदर नेगेटिविटी आ जाती है। तो हर मतलब ये अब यहाँ से लक्षण बता रहा हूँ मैं, नेगेटिविटी आ जाती है और नेगेटिव सोचने लगता है, वो जीवन उसको नीरस लगने लगता है, हमेशा उदास रहता है वो, और कहीं भी एकांत में बैठना पसंद करता है, किसी की खुशी से उसे कोई मतलब नहीं रहता है।
खुशी में भी उसको खुशी नहीं होती है, जीवन बोझ लगने लगता है, आत्मग्लानि होने लगती है। उसको कई बार ऐसा लगता है कि जो कुछ हुआ है, ये कुछ कारण ऐसे होते हैं जो अपने ऊपर ले लेता है। वो कहता है कि जो कुछ हुआ है वो मेरी वजह से हुआ है। तो कई बार आत्महत्या का भी प्रयास वो करता है या कर सकता है। तो ऐसे कारण जो हैं उनको सुधारा भी जा सकता है। और उसकी नींद या तो कम हो जाती है या नींद बढ़ जाती है, दिमाग कमज़ोर हो जाता है, सोचने समझने की शक्ति कमज़ोर हो जाती है। कुछ पेशेंटों की भूख बहुत कम हो जाती है तो कुछ पेशेंटों की भूख बढ़ जाती है, तो उन्हें मोटापा भी बढ़ जाती है। नींद जब कम हो जाती है, किसी किसी को depression गर्मियों में होता है तो किसी किसी को सर्दियों में होता है, कोई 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 ऐसे होते हैं जिनको सुबह के टाइम या दिन में होता है, किसी किसी को रात में दिक्कत होती है। तो इसका कोई निश्चित समय नहीं, कोई निश्चित मौसम नहीं, कभी भी हो सकता है। ऐसे लोग हमेशा एकांत में और अकेले में ज़्यादा रहना पसंद करते हैं। तो इस तरीके से उनकी परेशानी बढ़ती जाती है। तो अब ये हम जो आपको लक्षण बताए हैं, ये सारे लक्षण depression के हैं। इसी को लगातार अगर जब बना रहता है depression, तो मैं बताना चाहूँगा मैं बताना चाहूँगा जैसे कि वैसे मैं आपको एक आयुर्वेदिक उपचार बता रहा हूँ। तो आयुर्वेदिक उपचार में आपको दो अखरोट की गिरी लेनी है, तीन छुआरे लेने हैं और भूरी मिर्च जिसे दक्षिणी मिर्च कहते हैं वो छः लेनी है, और खरबूजे के बीज एक चम्मच लेने हैं और तरबूज के बीज एक चम्मच लेने हैं। अगर सर्दी का मौसम है तो एक चम्मच सौंठ और गर्मी का मौसम है तो एक चम्मच सौंफ। ये चीज़ें लेके और गुलाब की पंखुड़ी अगर रखी हुई सूखी मिल जाती हैं तो पंद्रह पंखुड़ी। इन सब चीज़ों को रात को एक गिलास पानी में भिगो देना है। अगर पंखुड़ी ताज़ी मिलती है तो नहीं भिगोना है। सुबह इन सब चीज़ों को निकाल के उसमें दस तुलसी पत्तों को डाल लेना है। इन सबको सिलबट्टा जो होता है उस पर पीस लेना है और उसमें थोड़ी सी मिश्री मिला लेनी है, धागे वाली मिश्री आती है वो मिला लेनी है, और बंसलोचन के चार पांच टुकड़े मिला लेने हैं। तो ये दवाई सुबह देनी है। सुबह मतलब पहले एक बार दिनचर्या समय लेते हैं। सुबह जब व्यक्ति उठता है, सुबह उठने के बाद में सबसे पहले उसको उकड़ू बैठ के सवा लीटर पानी पीना है।
एक साथ में सवा लीटर पानी नहीं पी सकता है अगर पेशेंट, तो उसको एक गिलास से शुरुआत करना है। एक दो तीन चार दिन एक गिलास रखना है, फिर धीरे धीरे मात्रा बढ़ा के सवा लीटर पानी पे फिर आ जाना है। तो सवा लीटर पानी तक रोज़ पीना है। अगर व्यक्ति को कब्ज रहती है, इस बीमारी में कब्ज भी नहीं रहनी चाहिए, कब्ज का भी उपचार करना चाहिए। अगर व्यक्ति को कब्ज रहती है तो पानी हल्का गुनगुना करके पीना चाहिए। उसके बाद शौच जाना चाहिए। शौच आदि क्रिया से निवृत्त होके फिर डिप्रेस्ड जो व्यक्ति है उसको कपालभाति करना चाहिए। कपालभाति पाँच मिनट से लेके शुरुआत करना है और धीरे धीरे बढ़ाते बढ़ाते टाइम उसको बीस मिनट तक पर डे कपालभाति करना है। कपालभाति करने के बाद में मैंने जो आयुर्वेदिक नुस्खा बताया है वो सिलबट्टे पर पीस के उसको और उसमें चौथाई चम्मच अश्वगंधा पाउडर भी मिलाना है और उसको उंगली से बैठ के धीरे धीरे चाट लेना है। इस प्रकार से ये आयुर्वेदिक उपचार सुबह करना है और सारे दिन उसको ताज़े फल और सब्जियां ही खानी है। जंक फूड, फास्ट फूड किसी तरीके के नहीं खाने हैं, किसी प्रकार का नशा नहीं करना है और अधिक से अधिक हो सके मौसमी ताज़े फल और मौसमी ताज़ी सब्जियां ही यूज करनी है, दालें यूज करनी है। इसके साथ में ड्राई फ्रूट और जो मेवे होते हैं उनको जब खाना है तो भिगो के खाना है। उत्तेजक और मादक पदार्थ जो होते हैं, किसी प्रकार के नशीले पदार्थ होते हैं, उनको भी नहीं लेना है। ये इस तरीके के लेने के बाद में जब रात को व्यक्ति सोता है तो उसको रात को सोने से एक दो घंटे पहले तक टीवी या मोबाइल नहीं देखना है और रात को टाइम से ही सो जाना है। सोते समय उसको देसी गाय का, अगर पंचगव्यम गौघृत मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है, अगर वो नहीं मिलता है तो देसी गाय का शुद्ध घी गुनगुना करके दोनों नथनों में दो दो बूंद डालना है और उसको ज़रा सा खींचना है और उसको सो जाना है। तो ये तो हो गया एक आयुर्वेदिक नुस्खा। अगर ये प्रॉपर रूप से करेंगे और सारे नियम कायदे जो बताए हैं नियम से चलेंगे तो आपका depression जो है ज़रूर ज़रूर सही हो जाएगा। बशर्ते खान पान का पूरा ध्यान रखना है इसमें। अगर depression की स्थिति ऐसी है कि पेशेंट की स्थिति ज़्यादा ख़राब है तो मैं बताना चाहूँगा, मुझे मानसिक रोग और मानसिक अस्पताल में एक बार रहने का समय मिला, मैं एक पेशेंट के साथ करीब तिरपन दिन तक रहा हुआ हूँ। जो मैंने वहाँ पर देखा, जो मैंने वहाँ पर सुना, तो कई पेशेंट भी देखे, तो जो मेरा अनुभव रहा हुआ है उसके आधार पर मैं बताना चाहूँगा कि अगर स्थिति ज़्यादा ख़राब है पेशेंट की तो एलोपैथी दवाएँ जो मानसिक रोग के डॉक्टर होते हैं उनको दिखाना चाहिए। और इसकी काउंसलिंग भी होती है, बिहेवियर थेरेपी जो कहते हैं, साइकोथेरेपी कहते हैं, वो काउंसलिंग भी करवानी चाहिए। या एलोपैथी ट्रीटमेंट के साथ साथ अगर उसकी काउंसलिंग भी करवाते हैं, साथ साथ काउंसलिंग चलती है तो उसके व्यवहार में परिवर्तन आता है, तो वो भी करवानी चाहिए। इससे पेशेंट जल्दी कवर हो जाता है और जल्दी ठीक होने लगता है। और ये depression की दवाएँ ज़्यादा लंबे समय तक नहीं चलती हैं, वो तो रोग की तीव्रता पर डिपेंड करता है। ये दवाएँ छः महीने से एक साल तक चलती हैं, लेकिन अगर व्यक्ति का ट्रीटमेंट बीच में अगर आपने रोक दिया है तो दोबारा व्यक्ति महीने, दो महीने, चार साल, दो साल जितने भी समय तक सही रह सकता है, लेकिन अगर उपचार पूरा नहीं लिया गया तो दोबारा से जब सेकेंड एपिसोड आएगा तो वो ज़रूरी नहीं दोबारा में depression ही आए, दोबारा में कोई दूसरा भी मानसिक रोग हो सकता है, लेकिन इससे भयंकर आता है वो, इससे ज़्यादा मतलब गंभीर लक्षण होते हैं और जल्दी से ठीक भी नहीं होता है, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो अगर स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं है तो आप शुरुआत में एलोपैथी ट्रीटमेंट कराएं। एलोपैथी में भी और ज़्यादा गंभीर स्थिति होती है तो एलोपैथी डॉक्टर जो होते हैं, मानसिक डॉक्टर होते हैं, वो ईसीटी लगाते हैं, जिसको इलेक्ट्रो कन्वल्सिंग थेरेपी कहते हैं, जो उसको शॉक ट्रीटमेंट यानी विद्युत चिकित्सा के नाम से जाना जाता है, वो भी लगाते हैं। उससे पेशेंट को सात दिन में आराम मिल जाता है, फिर धीरे धीरे दवाइयाँ चलती रहती हैं। तो ये दवाएं जो डॉक्टर डॉक्टर जो है खुद अगर समझदार होशियार होता है तो दवाएं धीरे धीरे अपने आप टेपर डाउन करता चला जाता है। तो उसके साथ ही आप चाहें तो अपनी आयुर्वेदिक दवाएं चालू रख सकते हैं और एलोपैथी दवाएं धीरे धीरे अपने आप टेपर डाउन होती चली जाती हैं और फिर बाद में स्थिति सुधर जाए तो आप उनको बंद भी कर सकते हैं। और इस प्रकार जो आयुर्वेदिक उपचार है वो या एलोपैथी उपचार है उसमें किसी प्रकार की गैपिंग नहीं होनी चाहिए और लगातार रेगुलर करना है। और ऐसे पेशेंट को अकेला नहीं छोड़ना है, उसको कोई न कोई छोटा मोटा काम करना चाहिए, छोटे छोटे टुकड़ों में बांट कर काम करना चाहिए। और उसको जो भी चीज़ अच्छी लगती है, पूजा पाठ करना, संगीत सुनना, तो उसको मधुर मधुर संगीत सुनना चाहिए। तो इस तरीके से इस वीडियो में मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें तो इन लोगों को भी लाभ मिले। अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछें या बताएं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसी तरीके की स्वास्थ्य संबंधित और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.